राजनीति में ऊंट किस करवट बैठेगा ये कोई नहीं जानता। कहते हैं कि राजनीति अवसर का खेल है। हाल ही में बंगाल विधानसभा चुनाव में जब TMC की जीत हुई, इसके कई सारे मायने निकाले जा रहे हैं। कहा तो ये भी जा रहा है कि देश भर के अलग-अलग राज्यों के क्षेत्रीय दल को इससे मजबूती मिली। अब ऐसे में bihar की बात करें तो bihar की सियासत में जाहिर सी बात है ये कोई ना कोई नया मोड़, नया रंग जरूर लेकर आएगा। अब ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, ये इस बात से स्पष्ट होता है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की छवि एक समाजवादी नेता के तौर पर है, लेकिन कहीं ना कहीं इस बार के bihar विधानसभा चुनाव में जो रिजल्ट सामने आया है उससे ये बात स्पष्ट होती है कि बीजेपी के राष्ट्रवाद का साथ मजबूरन वश ही लेकिन उन्हें देना पड़ रहा है। वो इसलिए क्योंकि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अगर बातों को याद किया जाए तो वो लगातार इस बात की चर्चा करते रहे हैं कि उन्हें इस बार मुख्यमंत्री बनने का मन नहीं था, मजबूरी में उन्होंने मुख्यमंत्री की शपथ सातवीं बार ली है। इन सब के बीच अगर हम इधर बात करें उनके प्रमुख प्रतिद्वंदी राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की, तो वो भी एक वजह है कि राजद को वो कभी भी अब bihar की सत्ता में लौटने नहीं देना चाहते और शायद यही वजह है कि लगातार वो bihar की राजनीति में सक्रिय और एक अहम ओहदा यानी कि bihar के मुख्यमंत्री के तौर पर बने रहना चाहते हैं। लेकिन इन सभी बातों के आखिर मायने क्या हैं, तो आपको बता दें कि आने वाले 2024 तक की रणनीति मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बनाई जा रही है। उनके तमाम बातों से ये बात स्पष्ट होती है कि आने वाले समय के लंबी चाल के लिए वो कई सारी बातों को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ रहे हैं। और हो भी क्यों ना, क्योंकि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एक अच्छे रणनीतिकार के तौर पर जाने जाते हैं। अब ऐसे में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की भी बात करें तो राजद सुप्रीमो जेल से बाहर हो गए हैं, जमानत उन्हें मिल गई है और जाहिर सी बात है TMC के जीतने के बाद कहीं ना कहीं bihar की राजनीति में इसका सीधा असर देखने को मिलेगा। अब ऐसे में आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और साथ ही साथ साल 2024 तक की रणनीति कैसे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बना रहे हैं, जानिए इस पूरी रिपोर्ट में। CM Nitish Kumar ने हाल में हुए दूसरे राज्यों के विधानसभा चुनाव में क्षेत्रीय दलों की जीत पर बधाई दी है। नीतीश ने सोशल मीडिया पर चार पोस्ट किए, इसमें बीजेपी को असम और पुडुचेरी के लिए बधाई दी, लेकिन केरल और तमिलनाडु के मुख्यमंत्रियों को यह जताया कि उनसे रिश्ते बहुत प्रगाढ़ हैं। वहीं बंगाल में जीत के लिए Mamata Banerjee को बधाई न देते हुए नीतीश कुमार ने TMC को बधाई दी।
अब आप इस बात से स्पष्ट तौर पर समझ सकते हैं कि इन चार बधाइयों को अलग-अलग रखें तो इन सभी के मायने भी बिल्कुल अलग है। वरिष्ठ पत्रकारों का मानना है कि यह बयान आने वाले दिनों में राजनीतिक घटनाक्रम की तरफ इशारा करता है। नीतीश कुमार की छवि देश में अलग रही है, उन पर बीजेपी के राष्ट्रवाद का रंग नहीं चढ़ा। ऐसे में इस बयान को देखा जाए तो नीतीश कुमार ने यह साबित कर दिया है कि क्षेत्रीय पार्टियों में वो एकमात्र चेहरा है जिसको लेकर सभी आगे बढ़ सकते हैं। उन्होंने तमिलनाडु के स्टालिन और केरल के विजयन के रिश्ते को लेकर भी साफ किया कि उनसे समर्थन मिल रहा है। वहीं उन्होंने ममता को छोड़कर TMC का नाम लिया। उन्हें पता है कि यदि कोई नीतीश कुमार को टक्कर दे सकता है तो वो है Mamata Banerjee. ऐसे में यदि 2024 के लिए कोई फ्रंट तैयार हो तो नीतीश कुमार उसका चेहरा बने, इसकी तैयारी में वो अभी से जुट गए हैं। राजनीतिक पंडितों की माने तो एनडीए में नीतीश कुमार कंफर्टेबल महसूस नहीं करते। गाहे बगाहे उनके सामने यह जता दिया जाता है कि वो बीजेपी की बदौलत सीएम की कुर्सी पर बैठे हैं। ऐसे में कभी पीएम मटेरियल रह चुके नीतीश कुमार एक बार फिर से पूरे देश की क्षेत्रीय पार्टियों को एकजुट कर सकते हैं। उनके इस मुहिम में साथ उन दलों का मिलेगा जो बीजेपी विरोध की राजनीति करते हैं। पंजाब, महाराष्ट्र, झारखंड, तमिलनाडु, केरल, पश्चिम बंगाल सहित क्षेत्रीय दल जो कहीं सत्ता में नहीं लेकिन अपने राज्य में मजबूत पकड़ रखते हैं, वो नीतीश कुमार का साथ दे सकते हैं। एक जो बेहद ही अहम बात है वो ये है कि लालू का जेल से बाहर आना कहीं ना कहीं एक संजीवनी है। इधर आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का जेल से बाहर आना सभी क्षेत्रीय दलों के लिए एक संजीवनी है। लालू यादव की राजनीति बीजेपी विरोधी रही है। bihar में अपने पुत्र तेजस्वी यादव को स्थापित करने को लेकर लालू खुलकर दाव खेलेंगे। लालू ही थे कि 2013 में जब नीतीश कुमार ने इस्तीफा दिया तो बाहर से समर्थन देकर जदयू को सत्ता में रखा था। 2015 में जदयू और आरजेडी ने मिलकर बीजेपी को विपक्ष में धकेल दिया। ऐसे में यदि लालू यादव अच्छी चाल चलते हैं तो आरजेडी फिर से सत्ता के गलियारे में पहुंचने में कामयाब होगा, बशर्ते कि नीतीश कुमार की महत्वाकांक्षा देश की राजनीति करने की हो जाए। यानी कि इन तमाम बातों से यह स्पष्ट होता है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लंबी रेस का घोड़ा है और हो भी क्यों ना, कभी पीएम मटेरियल रह चुके मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अब आगे की रणनीति बनाने में जुटे हुए हैं। चाहे उनके सोशल मीडिया के माध्यम से उनकी ट्वीट को देखा जाए, हाल ही में हुए विधानसभा चुनाव अलग-अलग राज्यों में उनके परिणाम सामने आए और अलग-अलग तरीके से क्षेत्रीय दलों को उन्होंने बधाइयां दी। यानी कि तमाम तरीके से वो इस बात को स्पष्ट कर रहे हैं कि केंद्र स्तर तक उनकी राजनीति का विस्तार हो और हमेशा से अब वो उन्होंने इस बात की स्पष्टता जाहिर की है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस बार सीएम सिर्फ और सिर्फ बीजेपी की वजह से बने हैं और इस बात को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने खुद भी चर्चा की है। अब ऐसे में अगर हम बात करें आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की, तो जेल से बाहर आना कहीं ना कहीं पार्टी के लिए संजीवनी के तौर पर है। वो इसलिए क्योंकि अगर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लंबी चाल चलते हैं, यानी कि केंद्र की राजनीति में जाने के लिए आगे बढ़ते हैं, तो आरजेडी का रास्ता साफ हो जाएगा। और जाहिर सी बात है, लालू यादव एक बेहद ही अच्छे रणनीतिकार हैं, मास्टरमाइंड हैं राजनीति के, और उनके बेटे यानी कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के लिए bihar की राजनीति, bihar की सत्ता तक की चाबी एक तरह से उनके हाथों में लग जाएगी। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।